बिना मास्क के घूमने वाले और यातायात के नियमों का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ अब बनेंगे ई चालान। दरअसल बैतूल में कोरोना बेकाबू होता जा रहा है, जिसको देखते हुए कोरोना प्रोटोकॉल का पालन कराने के लिए चौराहों पर चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है। साथ ही police ने तीसरी आंख यानी कि सी सी टी वी कैमरे का सहारा लेना शुरू कर दिया है। कोरोना संक्रमण और सड़क हादसों को रोकने के लिए शहर में इकतीस स्थानों पर एक सौ छह सी सी टी वी कैमरे लगाए हुए हैं, जिसकी मॉनिटरिंग police कंट्रोल रूम में की जाती है। इसी के माध्यम से अब उन लोगों पर नजर रखी जा रही है जो शहर में बिना मास्क घूम रहे हैं और यातायात नियमों का उल्लंघन कर रहे हैं।
वो तो सिक्योर है, बैक नहीं होता उसमें, रिकॉर्डिंग में जाना पड़ेगा, उसको रिकॉर्डिंग में।
कर कैप्चर कर सकते हो। टाइम के हिसाब से रिकॉर्डिंग जाना पड़ेगा ना, टाइम देख।
कोरोना के मामले लगातार बढ़ रहे हैं, जैसा कि आप लोगों को पता है। इसके अलावा हमारे ट्रैफिक रूल्स को फॉलो नहीं करने वाले लोग जो हैं उनकी वजह से एक्सीडेंट मामले जो बढ़ रहे हैं और उसमें कैजुअल्टीज़ भी होती हैं ज़्यादातर। तो इसको देखते हुए हमारे police अधीक्षक महोदय के माध्यम से एक नवाचार हमने किया है कि हमारे जो कैमरे लगे हुए हैं शहर के विभिन्न चौराहों पे, उसके माध्यम से हम या तो कोरोना गाइडलाइन का जो पालन नहीं कर रहे उनके ऊपर मतलब चालान कर रहे हैं, ई चालान, और इसके अलावा जो ट्रैफिक नियमों का पालन नहीं कर रहे उनके विरुद्ध भी ई चालान कर रहे हैं हम। तो इसके माध्यम से हम लोगों को यही संदेश देना चाह रहे हैं कि एक तो कोरोना गाइडलाइन का वो पालन करें और दूसरा ट्रैफिक के नियमों का पालन करें, स्वयं सुरक्षित रहें, दूसरों को भी सुरक्षित रखें। और हम लोग बिल्कुल भी इस बात के लिए सजग हैं कि कोई भी ट्रैफिक का वॉयलेशन करेगा या कोरोना गाइडलाइन का वॉयलेशन करेगा तो हम ई ई माध्यम से तुरंत उनके घर पे ई चालान भेजेंगे और उसका भुगतान उनको करना पड़ेगा। तो सभी को इसका पालन करना चाहिए, उनके स्वास्थ्य के लिए भी अच्छा है और हमारे समाज के लिए भी अच्छा है।
किस किस चीज़ को लेकर चालान किए जाएंगे, क्या मॉनिटरिंग करेंगे आप?
इसमें एक तो ट्रैफिक नियमों का पालन नहीं करने वालों की मॉनिटरिंग होगी, जो हेलमेट नहीं लगा रहे हैं या एक दो से अधिक सवारी बाइक में घूम रहे हैं या कि ऐसी जगह पे पार्किंग कर रहे हैं जहाँ की पार्किंग स्थल नहीं है, तो जो भी ऐसे काम कर रहे हैं, ट्रैफिक नियमों का उल्लंघन कर रहे हैं उनका, प्लस जो मास्क नहीं लगा रहे, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं कर रहे, उन लोगों के लिए भी चालान की व्यवस्था ही माध्यम से की गई।
पहले नोटिस दिया जाएगा या आप लोग पहले फ़ोन पर उन्हें इन्फॉर्म करेंगे?
इसमें नोटिस देने का कोई भी ऐसा कॉलम नहीं है। इसमें अगर कोई वॉयलेशन करता पाया जाता है, सी सी टी वी कैमरे के माध्यम से हम लोग इसका निरीक्षण कर रहे हैं लगातार, और जो भी वॉयलेशन करता हुआ पाया जाएगा उसके विरुद्ध चालानी कार्रवाई की जाएगी।
अभी चूंकि दो विषय हैं और दोनों ही बैतूल में बहुत विकराल रूप धारण कर रहे हैं। एक तो रोड एक्सीडेंट बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, जिसका मूलभूत कारण है ट्रैफिक नियमों का पालन न करना। इसी चीज़ को सामने रखते हुए हमने एक ऐसी योजना बनाई है जिसमें एक ओर हम ट्रैफिक नियमों के उल्लंघन करने वाले, बिना सीट बेल्ट वाले, तीन सवारी वाले, विदाउट हेलमेट वाले एवं अन्य गंभीर यातायात संबंधी नियमों का उल्लंघन करने वालों पर कार्रवाई करेंगे। वहीं दूसरी ओर चूँकि कोरोना भी बहुत तीव्र गति से फैल रहा है, महाराष्ट्र बॉर्डर से हम बहुत करीब हैं, जिसके लिए लोग केवल चालानी कार्रवाई से बचने के लिए स्वयं को या अधिकारी कर्मचारियों की चेकिंग देखकर मास्क धारण करते हैं, उन्हें भी शहर के प्रमुख क्षेत्रों में लगे कैमरों से जज करेंगे, पकड़ेंगे और उनको ई माध्यम से अर्थात मैसेज के माध्यम से, फिर उसके पश्चात उनके घर पर डाक के माध्यम से सूचना पहुंचाई जाएगी और उनकी चालानी कार्रवाई की जाएगी। इन दोनों चीज़ों को कवर किया है। हमारे जो कैमरे हैं वो लल्ली चौक से लेके बस स्टैंड, सोनाघाटी से लेके पूरे संपूर्ण शहर में व्यापक रूप से फैले हुए हैं। अब जिसे चूँकि कैमरों को तीसरी आंख कहा जाता है, अब police जो है तीसरी आंख के माध्यम से जो है उन पर नज़र रखेगी।
शहर में शहर में कुल सर शहर में कुल कितने कैमरे लगे हुए हैं?
थर्टी वन जगहों पर।
कुल इकतीस महत्वपूर्ण स्थानों पर कैमरे लगे हुए हैं।
JSR times के लिए बैतूल से शशांक सोनकपुरिया की रिपोर्ट।
ताज़ा खबरों के लिए सब्सक्राइब करें JSR times और साथ ही नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं।